Hello everybody, welcome to Magnet Brains Hindi Medium channel और मैं हूँ Anisha आपकी अपनी English Educator और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ Class 7 की UP Board की जो English Book है आपकी That is Rainbow Book, उसका Chapter No. 5 Little Birdie और आज इस Chapter बोले तो इस Poem के इस Kavita के मैं cover करने वाली हूँ इस Video में Explanation Proper line by line इस Poem का मैं आज आपको अनुवाग याने के Explanation समझाने वाली हूँ So, before starting with the Chapter or the Poem, क्योंकि एक Kavita है, ये एक Poem है हम एक Introduction समझते हैं इस Chapter के बारे में, इस Poem के बारे में तो Little Birdie का मतलब क्यों होता है Little मतलब छोटी सी और Birdie याने की Bird, चिरिया हम Birdie को Bird भी कहते हैं बतलब Bird को हम Birdie भी कहते हैं तो छोटी सी जो चिरिया होती है, Little Birdie उसे हम कहते हैं छोटी चिरिया तो कैसे एक छोटी सी चिरिया जो जिसके पंक अभी मजबूत भी नहीं हुए है वो अभी अपनी उडान भरने के लिए उडने के लिए भी तैयार भी नहीं है लेकिन अपनी मा से, अपनी मदर से कह लिए कि मा मुझे उडने दो, मुझे दूर तक उडना है उसके बारे में हम पढ़ते हैं और कैसे इस Bird को इंसानों के बच्चों के साथ compare किया गया है, उनकी तुलना करी गई है हम वो समझेंगे इस पूम में, इस कविता में So, let's begin with the पूम What does little birdie say in her nest at peep of the day Let me fly, says little birdie Mother, let me fly away So, first four lines देख लेते हैं Peep का मतलब क्यो होता है जहाक न, जब आप ऐसे जहाकते हो किसी को So, what does little birdie say Little birdie, छोटी सी चिडिया क्या कह रही है In her nest, अपने घोसले में बैठकर At peep of day अब at peep of day का मतलब क्या होता है Peep का मतलब जहाकना तो इस at peep of day फ्रेस का मतलब यह है कि जब दिन का समय होता है और जब सूरज जहाक रहा होता है हम लोगों पर याने सूरज की रोशनी बहुत तेज होती है दिन का समय होता है तब इन दो लाइंस में बताया जा रहा है कि छोटी सी चिडिया क्या बोल रही है अपने घोसले में बैठकर उस समय जब सूरज की रोशनी तेज है दिन का समय है, दोपहर का समय है उस वक्त ये छोटी सी चिरिया अपने घुसले में बैठके क्या कह रहे है? तो वो अपनी मा से, अपनी मदर से कह रहे है Let me fly मा मुझे उनने दो Says little birdie छोटी सी चिरिया कहकेती है Mother, let me fly away मा मुझे उनने दो away याने दूर तक मुझे उनने दो Birdie, rest a little longer Till the little wings are stronger So she rests a little longer Then she flies away A little longer का मतलब होता है थोड़ी देर और कुछ समय और Stronger का मतलब क्या होता है? अधिक मजबूत याने और मजबूत और ताकतवर तो जब little birdie छोटी सी चिरिया अपनी मा से कहती कि मा मुझे उनने दो मुझे दूर तक उनने दो दिन के समय में तो मा अब कहती है अपनी birdie, अपनी बच्ची को कि birdie, याने चिरिया Rest a little longer याने थोड़ी देर और इंतजार करो Rest करो तुम अपने इसी गोसले में अभी आराम करो Till the little wings are stronger तब तक जब तक तक तुमारे ये जो चोटे-चोटे wings जो चोटे-चोटे पंक है ये जो तुमारे पर है ये और मजबूत ना बन जाए क्योंकि अभी तो तुम चोटी हो तुमारे पर अभी उडान भरने के लिए मजबूत नहीं है फिर इसी लिए यानि कि जो लिटल बर्टी है जो चोटी सी चिडिया है rests a little longer यानि वो थोड़ा और इंतजार करती है कुछ समाइक लिए थोड़ा और वेट करती है rest करती है अपने गोसले में तब तक जब तक उसके पंक मजबूत नहीं हो जाते और जब उसके पंक मजबूत हो जाते है जब वो एक बड़ी चिडिया में convert हो जाती ही बन जाती है तो वो अपनी उड़ान भरती है and then she flies away और फिर वो दूर तक उड़के चली जाती है अब अब तक चोटी सी चिडिया और चिडिया की जो माँ होती है मादा चिडिया उसके बारे में यहाँ पर हमने पढ़ा अब एक बेबी यानि जो इनसान की छोटी सी बच्ची होती है उसके बार में पढ़ रहे है और उसको compare कर रहे है इस little birdie के साथ और कहते हैं what does little baby say छोटी सी बेबी जो इनसान की छोटी सी बच्ची है इनसान की वो क्या कहती है इन हर बेड at peep of the day अब चोटी सी little birdie है वो तो अपने घोसले में बैठी है लेकिन यह जो चोटी सी बच्ची हो कहाँ सो रहे है अपने बेड में अपने बिस्तर में at peep of the day तो again at peep of the day का मतलब जब सूरज बहुत तेज है, सन की रोशनी बहुत तेज है, दिन का दोपहर का समय है, यह चोटी सी बेबी यानि इनसान की जो बच्ची अपने बेड में लेटी हुई है, वो क्या कह रही है अपनी मा से? बेबी सेज, like little birdie, let me rise and fly away तो बेबी भी कहती है, चोटी bird यानि चोटी चडिया के समान की मा मुझे rise होने दो, यानि मा मुझे उठना आए, मुझे उठने दो and fly away और मुझे भी उडने दो अब यहाँ पर fly away का मतलब proper उडना नहीं है, क्योंकि bird बोलती है कि मुझे fly करना है, यहाँ पर fly away का मतलब होता है, walk, play, run, jump, etc. तो यहाँ जो छोटी सी इंसान की बच्ची वो मा से करिए कि मा मुझे उठने दो और मुझे fly away होने दो, यानि मुझे उडने दो, तो बेबी के fly away का मतलब यह है कि मा मुझे भी चलना है, खेलना है, दोडना है, भागना है, जंप करना है और मुझे सब कुछ करना है, तो चिडिया के लिए उठना मतलब उड़ना और बच्चे के लिए अपने बिस्तर से उठना याने दोड़ना, भागना, खेलना, कूदना. तो वो अपनी मा से ऐसा बोलती है. Baby sleep a little longer till the little limbs are stronger. If she sleeps a little longer, baby two shall fly away. तो अब मा अपनी छोटी सी बच्ची को क्या उत्तर देती, क्या reply करती, कि Baby sleep a little longer, कि बच्चे थोड़ी देर और सो जाओ, थोड़ी देर अपने बिस्तर में और आराम करो, तब तक जब तक तुमारे जो limbs है, याने जो तुमारे हाथ पैर है, वो और stronger, याने कि और मजबूत ना हो जाए. क्योंकि अभी तो तुम एक छोटी सी शिशु हो, बच्ची हो. तुम अभी तुमारे हाथ पैर अभी कमजोर है, उटने, चलने, दोडने और भागने के लिए अभी तुम काबिल नहीं हूँ. तो थोड़ा इंतजार करो, तब तक जब तक तक तुमारे limbs याने हाथ पैर मजबूत ना हो जाए. तो बता रहे हैं या हमारे poet, हमारे कवी बोल रहे हैं, कि इफ शी स्लीप सा लिटल नॉंगर, अगर शी याने की जो छोटी सी बेबी एंसान की, अगर वो थोड़ी देर सो जाए, सो जाए याने थोड़ी देर आराम करे और इंतजार करे अपने हाथ पैर मजबूत होने का, तो baby 2 shell fly away, तो baby 2 याने भी, 2 का मतलब है भी, तो याने बेबी भी किसकी तरह little birdie की तरह, छोटी सी चिडिया की तरह fly away हो सकती है, याने ओड सकती है, बेसिकली जैसे छोटी bird, एक बड़ी मादा bird बन गई, और फिर वो उड़ गई, उसने अपनी उड़ान भर ली, तो ये वाली भी जो छोटी सी बर्ड है, बेबी है, इंसान की जो बच्ची है, अकर ये भी इंतजार करें, अपने हाथ पर मजबूत होने का वेट करें, तो ये भी फ्लाइ कर सकती है, याने की भाग सकती, दौड सकती है, खेल कूत कर सकती है, जो इसे करना ये भी कर सकती है, यहाँ पर हमारी पोवम होती है, विनिश और हमारी जो पोवम के पोईर्ट है, जो कवी है, उनका नाम है Alfred Lord Tennyson, मेरे लेफ्ट हैं साइट पर आप उनकी ये इमिज देख सकते हैं, and with this, we question number one, what does the little birdie say to her mother? जो little birdie है, यानि जो छोटी सी चिडिया है, वो अपनी mother यानि अपनी मा से क्या कहती है? So the answer is, the little birdie asks her mother to let her fly away, तो जो little birdie है, जो छोटी सी चिडिया है, जो ननही सी है, जिसके punk अभी मजबूत भी नहीं हुए है, अपने गोसले में बैठकर अपनी मा से कहती है, to let her fly away, कि मा मुझे उड़ना है, मुझे भी उड़ने दो, एन इस बात पर मा reply करती है, थोड़ी देर और इंतिजार करो, वेट करो, ताकि तुमारे punk और मजबूत बन जाए, और फिर तुम अपनी उड़ान भर सकती हो. Next question, what does mother tell the little birdie to do? जब little birdie, चोटी सी ननी सी चड़िया, अपनी मा से कहती कि मा मुझे उड़ने दो, तब जो mother है little birdie, चोटी सी चड़िया की वो little birdie से, याने चोटी सी चड़िया से क्या कहती है? So the answer is, mother tells the little birdie to rest a little longer. तो जो mother है little birdie की चोटी सी चिडिया की वो उसको कहती की बिटा थोड़ी दिर और rest कर लो, इंतजार कर लो, आराम कर लो अपने गोसले में तब तक जब तक तक तुमारे punk, तुमारे जो wings है, stronger याने और मजबूत न हो जाएं अपनी उडान भरने के लिए तब तक तुम के लिए अपने ही घोसले में, so the answer is, the little birdie rests for some time so that the little wings become stronger to fly, तो जो little birdie जो छोटी सी चिडिया है वो थोड़ी दे rest करती है अपने घोसले में, याने आराम करती है, इंतजार करती है, वेट करती है, और कुछ समय के लिए, क्योंकि जो उसके little wings है, जो उसके चोटे चोटे पं है, वो stronger to fly हो जाए, याने वो और क्या बन जाए, stronger और मजबूत बन जाए, ताकि वो fly कर पाए, उड़ पाए, दूर तक अपनी माँ और दूसरी बड़ी चडियाओं की तरह, ओके next question, what does mother ask the little baby to do, अब इस question में थोड़ा सा correction है, आपके question and answers में जो question number B है, वो exactly same है question number D की तरह, तो ये छोटा सा printing error हुआ है आपके book में, तो what does the little, यहाँ पे book में था, what does the little birdie, what does the mother ask the little birdie to do, तो इस birdie को आप काट दीजिए और आप लिखिएगा baby, क्योंकि ये question repeat हुआ है number B से, यह आपके book में misprint हुआ है, तो यहाँ पर question यह होना चाहिए, what does the mother ask the little baby to do, ना की birdie to do, birdie को आप काट के baby कर दीजिए, तो जो mother है, अब यहाँ पे बात हो रही है, बेबी की, जो छोट जो चोटी सी baby है, इनसान की जो बच्ची है चोटी सी, उसकी mother उसे क्या करने को कहती है, the mother asks the little baby to sleep a little longer in her bed, जिस तरीके से चोटी सी birdie अपनी मा से कहती कि मा मुझे उड़ना है और दूर तक उड़ना है, उसी तरीके से यहाँ पर comparison याने तुलना की गई है, एक चोटी सी baby याने इनसान की बच्ची से, और बताया गया है कि जो little baby है, वो भी अपनी मा से कहती कि मा मुझे उठना है, दौरना है, भागना है और मुझे खेलना कूदना है, तो मा उस चोटी सी baby से क्या कहती है, ये question आप से पूचा गया, तो मा कहती है, चोटी सी little baby से to sleep a little longer in her bed कि याने थोड़ी देर और इंतिजार करो, वेट करो, रेस्ट करो, ताकि तुमारे जो हाथ पेर हैं, जो तुमारे लिम्स हैं, और stronger बन जाएं, जिससे तुम खेल सकती हो, दौर भाग सकती हो, ओके? next question, what will happen if the little baby sleeps a little longer? क्या होगा? अगर जो छोटी सी little baby है, जो इंसान की छोटी सी बच्ची है, वो थोड़ी देर और, little longer और sleep करेगी, रेस्ट करेगी और वेट करेगी अपने बेड में, तो क्या होगा? so the answer is, the limbs of the baby will get stronger if she sleeps a little longer, तो जो बेबी है, जो बच्ची है चोटी सी, उसके limbs याने जो उसके हाथ पैर है, वो और stronger याने की और मजबूत बन जाएंगे, अगर वो थोड़ी देर और sleep करेगी, सोएगी, याने की rest करेगी, वेट करेगी, इंतिजार करेगी, क्योंकि वो तो एक छोटी सी बच्ची है, उसके हाथ पर अभी बहुत कमजोर है, नाजो के, तो खेलने कूदने के लिए उसको rest करना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा, और साई समय आने पर वो भी अपने विस्तर से उठके खेल कूद सकती है, enjoy कर सकती है, भागदौर कर सकती है, ओके, let's begin with the exercises, word power के अंदर देखते है, give the rhyming words for each of the following words, अब यहाँ पर बहुत सारे words गिवन है, आपको उनके rhyming words लिखने है, याने की same सुनने वाले, याने की उनका spelling अलग होगी, लेकिन जो आखरी का sound होगा, वो same होगा, words देख लेते है, fly याने उडना, peep याने जहाकना, nest यान याने लंबे समय के लिए rise याने की उठना या फिर उगना, अब fly का देखते है, fly का बन जाएगा cry, अब मैंने आपर cry लिखा है, आप और कुछ भी लिख सकते है, fly, cry, try, fly का आप try भी कर सकते है, याने की sound सेम और आखरी का जो एक या दो letter होने वो same हो सकते है, तो मैंने आ या पर लिखा है deep याने की गहरा, cry करना याने की रोना होते है, nest याने की होसला, इसका rhyming है rest याने की आराम करना, longer याने लंबे समय के लिए, stronger याने की मजबूत, rise याने की उठना, और इसका rhyming होता है wise याने की सवयक्ती, जो बहुत समझदार है, बहुत ग्यानी है, जिस इसको बहुत knowledge है हर चीज का, याने की वो wise man है, okay, next, match the words in column A with their meanings in column B, to know some new words and their expressions, अब यहाँ पे दो columns given है, column A and column B, column A में कुछ words given है, और इनी words के ऊपर नीचे करके, column B में meanings given है, याने के उनके अर्थ, अब यह आपको, इससे आप क्या सीखोंगे, कुछ new words सीखोगे, आप न expression सीखोगे, याने की यह शप्त कहां और क्यों use होते है, किन जगाओ पर हमें expressions को use करते हैं, यह आज हम सीखेंगे, तो देख लेते हैं, bird bath, याने bird का नहाना, bird strike, याने bird का टकराना, bird's eye view, याने birds, क्योंकि एक चिडिया बहुत height पे उड़ती है, तो उसका view, याने कि उसका pray, याने पूजा करना, पाट पूजा करना, एक होता है pray, pray, याने की शिकार, तो bird of prey, याने कि वो चिडिया जो शिकार करती है, तो यह है कुछ expressions, अब उनके meanings देख लेते हैं, देख लेते हैं, a good view of something from a high position, एक ऐसा view, बहुत high position से, बहुत height पे, आप किसी चीज का view, याने क कोई द्रिश्य आपको बढ़िया दिख रहा है, a bird that hunts and eats other animals, एक ऐसी चिडिया जो हंट करती है, याने शिकार करती है, और दूसरे चोटे-चोटे animals को जानवरों को खाती है, a vessel with water for birds to bathe in, एक वैसल एक चोटा सा बरतन है, जिसमें water याने पानी रखा हुआ है, और birds उसमें क्या करती है, बेद याने नहाती है, a clash between a bird and an aircraft, एक clash याने टकराओ हुआ है, किस के बीच में, चिडिया के बीच में और aircraft याने की हवाई जहाज, एरो प्लेन के बीच में, अब मैंने आपको यहाँ पर यह expressions बता दिये और इन words के अलग-अलग जो meanings है वो explain कर दिये, अब guess क करते हैं, किस word, किस expression का, क्या meaning, क्या अर्थ होगा, अब bird बात, bird का नहाना हमें समझ में आ रहा है, a vessel with water for birds to bathe in, एक ऐसा बरतन जिसमें पानी और चिडिया उसमें नहाती है, तो one का बन जाएगा, c, okay, bird strike, याने bird का टकराना, तो bird यहाँ किस से टकरा रहे है, a clash between a bird and an aircraft, ए sorry, d for dog, okay, bird's eye view, कि bird के आँखों का view कैसा है, तो इसका अंसर यह होगा, कि एक बढ़िया व्यू, एक बढ़िया द्रिश्य किसी भी चीज़ का, बहुत high position से, क्योंकि एक चिडिया बहुत high, height पर उड़ती है, वो इतनी ऊपर से नीचे देख लेती, कौन है, क्या है, मेरा श bird of prey, याने एक ऐसी चिडिया जो शिकार करती है, तो इसका आंसर होगा number B, एक ऐसी चिडिया जो शिकार करती है, और दूसरे छोटे छोटे दूसरी जानवेरों को खाती है, तो 4 का आंसर होगा B, आंसर चेक करते हैं, ओके, 1 का C, 2 का D, 3 का A and 4 का B, अगर आप आंसर चेक कर To the end of the session, I hope आपको सारी textual exercises अच्छे से संद्स में आ गए होंगी, and also, do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए, बाँ बाई and take care.